आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है biquadratic equation two of whose roots are, ये है और ये है, ठीक है। तो देखो जब भी हमारा रूट्स ऐसे कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होते हैं तो ये अपने पेयर में होते हैं, और ऐसे सर्ड फॉर्म में होते हैं तो भी पेयर में ही होते हैं। इसका मतलब कि वन प्लस में आई अगर एक रूट है, ठीक है, तो दूसरा रूट वन माइनस में आई होगा ही होगा, ठीक है। और दूसरा, और ये देखो वन माइनस में अंडर रूट में टू अगर एक रूट है तो वन प्लस में अंडर रूट में टू इसका एक रूट और रूट होगा ही होगा, ठीक है, क्योंकि ये पेयर में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। चलो तो हमारे चार रूट्स मिल चुके हैं, तो इनसे बनने वाला इक्वेशन भी हो जाएगा, ठीक है। चलो तो देखो अगर मुझे पता है कि अल्फ़ा वन, अल्फ़ा टू, अल्फ़ा थ्री और अल्फ़ा फोर ये क्या है अपने रूट्स हैं, ठीक है। तो इस केस में हमारा जो इक्वेशन बनता है वो बनता है एक्स माइनस में अल्फ़ा वन, एक्स माइनस में अल्फ़ा टू, एक्स माइनस में अल्फ़ा थ्री और एक्स माइनस में alpha four is equal to zero, ठीक है। तो ये अपना इक्वेशन बनता है। चलो तो इसमें हम रख देते हैं इस सब की वैल्यू। तो देखो ये हो जाएगा एक्स माइनस में अल्फ़ा वन, अल्फ़ा वन की वैल्यू कितनी है, वन प्लस में आई है, ठीक है। और यहाँ देखो एक्स माइनस में अल्फ़ा टू कितनी है, वन माइनस में आई है, ठीक है। चलो और अल्फ़ा थ्री कितनी है, एक्स माइनस में वन माइनस में अंडर रूट में टू है, ठीक है। और तो ये हो गया अपना थर्ड, और x माइनस में वन प्लस में अंडर रूट टू है तो वन प्लस में अंडर रूट में टू, ठीक है। और ये हो गया अपना fourth is equal to zero. तो देखो यहाँ पर हम x माइनस में वन और, और माइनस में आई लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर भी देखो x माइनस में वन और प्लस में आई लिख सकते हैं, ठीक है। चलो और देखो इसी तरह से यहाँ पर देखो x माइनस में वन और यहाँ पर देखो प्लस में अंडर रूट में टू लिख सकते हैं, ठीक है। और ये अंदर बंद कर देते हैं। और इसी तरह यहाँ पर भी देखो x माइनस में वन और माइनस में अंडर रूट में टू लिख सकते हैं, ठीक है। चलो अब देखो इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, जीरो के इक्वल, ठीक है। तो देखो ये क्या बन रहा है, a माइनस में b और a प्लस में b, इस टाइप का बन रहा है। तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, ठीक है। इसका मतलब x माइनस वन का होल स्क्वायर और माइनस में कितना आई का स्क्वायर, ठीक है, तो आई का स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो इन दोनों का तो हो गया मल्टीप्लिकेशन, इन दोनों का भी कर लेते हैं। देखो ये भी a plus b, a minus b type का बन रहा है, तो ये भी a square minus b square, मतलब x माइनस वन का स्क्वायर और माइनस में अंडर रूट में टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। चलो और इक्वल टू क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, ठीक है। चलो तो देखो आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन होती है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। तो x माइनस वन का होल स्क्वायर और माइनस में कितना, प्लस में वन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर x माइनस वन का होल स्क्वायर और प्लस में टू हो जाएगा, अरे सॉरी माइनस में टू, माइनस में टू है ना, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, माइनस में टू ही रहेगा ये, तो माइनस में टू इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, जीरो, ठीक है। अब हम मल्टीप्लिकेशन करके लिख देते हैं। तो देखो इसका इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस वन और इंटू में दिस स्क्वायर है, स्क्वायर है, ये भी है, तो एक्स के पावर में फोर हो जाएगा, इसके पावर में फोर हो जाएगा, और इसका इसके साथ करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस में two times of x minus one का होल स्क्वायर, ठीक है। और वन का दोनों के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस में एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और यहाँ पर देखो माइनस में टू इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। चलो तो देखो ये क्वांटिटी दोनों दोनों ये और ये सेम है, तो माइनस टू प्लस वन कितना हो जाएगा माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस में एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और यहाँ पर एक्स माइनस वन इसके पावर में कितना फोर और माइनस में टू इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। चलो तो देखो इसको अब ओपन कर देते हैं, इसको भी ओपन कर देते हैं। तो देखो इसको हम लिख सकते हैं एक्स माइनस वन और इसका होल स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। माइनस में एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर होगा एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स और प्लस में वन होगा, ठीक है, और माइनस में टू इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। चलो इसको अभी देखो एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स और प्लस में वन होगा, इसका होल स्क्वायर करना पड़ेगा, और यहाँ देखो माइनस में एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस में टू एक्स हो जाएगा, और ये देखो माइनस में वन और माइनस में टू इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। चलो तो देखो ये हो जाएगा मेरा, इसका ए मुझे पता है कि ए माइनस में बी और प्लस में सी, इसका अगर मैं होल स्क्वायर करता हूँ तो होता है A square plus B square plus में सी स्क्वायर माइनस में माइनस में टू ए बी, ठीक है, और माइनस में टू बी सी और प्लस में टू सी ए के इक्वल होता है। तो देखो यहाँ पर ए की जगह क्या है, एक्स स्क्वायर है, तो उसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स के पावर में फोर हो जाएगा, ठीक है, और बी स्क्वायर मतलब माइनस में टू एक्स का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, मतलब सॉरी टू एक्स का स्क्वायर, ठीक है, तो टू एक्स का स्क्वायर कितना होगा, फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में वन का स्क्वायर तो ये हो जाएगा वन, ठीक है, और माइनस में two into A into B, A into B मतलब इसका एक्स स्क्वायर इंटू में टू एक्स इंटू में टू, तो हो जाएगा माइनस में फोर, माइनस में फोर एक्स इंटू में एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक्स का क्यूब हो जाएगा, ठीक है, और माइनस में टू इंटू में बी सी करना है, मतलब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, तो टू इंटू में टू एक्स कितना हो जाएगा, four x, four x into में वन कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा अपना फोर एक्स, और प्लस में टू सी ए करना है, तो टू इंटू में वन कितना हो जाएगा, टू इंटू में एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो टू एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है, और ये बाकी जो है वो मैं लिख देता हूँ, तो माइनस में एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स माइनस में वन और माइनस में टू, माइनस में टू इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरा, सिंप्लीफाई सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्स के पावर में फोर और माइनस में कितना, फोर एक्स का क्यूब, एक्स स्क्वायर का देख लेते हैं, देखो यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, सिर्फ एक्स स्क्वायर बचेगा और फोर एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा मेरा फाइव एक्स स्क्वायर के इक्वल, ठीक है। चलो अब एक्स का देख लेते हैं। तो देखो एक्स में क्या आएगा, यह माइनस में फोर एक्स है और यहाँ पर प्लस में टू एक्स है, ठीक है, और कहीं नहीं है एक्स का टर्म। चलो तो देखो माइनस में फोर एक्स और प्लस में टू एक्स माइनस में टू एक्स हो जाएगा, तो माइनस में टू एक्स और कांस्टेंट में देखो ये वन माइनस में वन ये गया, माइनस में टू बस बचा है इज इक्वल टू जीरो। तो ये रहा अपना इक्वेशन, एक्स के पावर में फोर माइनस में फोर एक्स का क्यूब, एक्स के पावर फोर माइनस में फोर एक्स का क्यूब, फिर इसके बाद क्या है प्लस में फाइव एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में टू, ये फर्स्ट वाला ही ऑप्शन क्या है सही है। तो होप आपको समझ में आ गया। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।